हे मेरी प्याइट ये फैमिली कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे दोस्तों और फाइनली आज के इस वीडियो में हम बात करने वाल हैं गूगल एड्स पोर्स के बारे में कि इसमें है क्या और यह आपको क्यों पर्चेस करना चाहिए आपको यूट्योब पे किसी वीडियो में नहीं मिलने वाली है आपको कोई भी नहीं बताने वाला है जस्ट आप किसी सैडल लगवाएंगी वह आपसे पैसे लेंगे और आपका काम फिनिश हो जागा और आप बहां से आप कुछ सेखेंगी भी नहीं और अगर आपका अपना यूट्यूब चैनल है अपना कुछ भी है तो आप प्रॉपली गूगल असके तुरूश चीज को रन करके बहुत जादा बेनफिट कर सकते हैं वह सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में एक्स्क्राइन करने वाला हूँ सबसे पहले मैं आपको बढ़ा दो मुझे गूगल अर्ट मत काम करते हुई हो चुके हैं और मैंने इस पर बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं अपने वीडियो पे एड रन किये हैं किस तरह से मैंने CPP को 0.01 तक लेके गया हूँ और मैंने बहुत सारे बड़े बड़े यूटूबर्स तक की एड लगाई है और मैं continue इन चीज़ों से काफी कुछ सीखा है जो कि एक यूटूब पे नहीं है सच कहूं तो proper information कहीं भी नहीं है जहां जिस आपको यूटूब पे बता दिया जाएगा उससे होगा कि आपको views आपको आपको कमेंट आएंगे कुछ भी आपको ग्रोथ नहीं मिलेगी तो इस जो कोर्स मैंने कम्लेट किया है इसमें seven chapters है total point to point मैंने बात किया है क्योंकि एक्स्ट्र जो point to point बात होती है वही सही रहती है क्योंकि आज की time is money और मुझे पता है मेरा और आपका time बे बहुत तो इसमें seven chapters है तो मैं बताना चाता हूँ पहले मैं आपको बता दूँ कि आपकी purchase क्यों करना चाहिए क्यों नहीं करना चाहिए तो सबसे पहली बात दोस्तों यह है जिसे आपको अपने यूट्यूब चैनल है तो नौर्मिली हम उस पर अपने पांस्तो हजार दो थीन हज पर जितना हमारा नौर्मली बजट होता है एक नौर्मल मेड़ क्लास बंड़े का वो इतना पैसी Google Ads में spend करना चाहता है और स्टार्टिंग में बंदा एड रन प्रॉपली नहीं कर पाता उससे account ही create नहीं होता बहुत सारी चीज़ें होती एड अप्रोब हो जाते हैं डिस प्राइबर्स नहीं आते व्यूस नहीं आते ओल ओवर यह चीज़ें होती है तो मैंने इन साइवन चेप्टर में सारे चीज़ें complete की हैं और मैं आपको बजाना चाहता हूं इस जो कोर्स का वैल्यू है वो है 9999 है और कोर्स का पहले प्राइस 500 था लेकिन इसकी डिमांड ब देजे सार प्लीस में राइड रन कर दीजे तो यह कोर्स उस बंद्य को पर्चेस करना चाहिए जिसका वजट दो से तीन यह मिनिमम पाच हजार तक है क्यूं आपको परचेस करना चाहिए पहली बात आपको एट उजट सारी डीटेश में मिलेंगी कि किस तरह से कैंपेंड क्रेट करना है किस तरह से कैंपेंड सेट करना है ताकि आपको वहां से व्यूज भी आएं सब्सक्राइबर्स भी आएं और जितने वी चीज़े हैं एक अच्छी आउडियंस आपके चैनल के पर एंगेज हो ताकि वह सिफ उस वीडियो के पर व्यूज ना है जो आप बाद चाहिए बहुत सारी यूट्यूबर्स पताते हैं सारी चीज़े उसमें मैंने एक्स्पेंड की हुई है तो दोस्तों अगर आपको पांच हजार से कम बजट है पहली बात में आपको बदा दो अगर आप किसी से गूगल एड्स लवाते हैं पहली आपको कैश बैक नहीं मिल रहे हैं देन आप दो तिन अकाउंट इसलिए अपने फोन में क्रीट करके खुद लगा सकते हैं लेकिन शरत यह है कि आपको एड्ड लगानी पड़ेगी आपको सीखना होगा कि एड्ड हर कोई लगा लेता है लेकिन जो यह चीज़े होती है वो स्पैसिफिकली हर कोई नह लगा दो ऐसा कुछ में नहीं है जैसे आपने मुझे 2,000 तो आपको नहीं मिलेगा और अगर आपको एड्ड लगाने आती है तब ही आपको कैश्वेक मिलेगा तरवाइस आपको कैश्वेक बेस्ट हो जाएगा जो आपका चीमेल के उपर आपने चीज़ बनाए थी तो एक अच्छे से आपको वहाँ पर अच्छे रिजर्ट्स मिलते हैं चीजों को फॉलो करके वह वह rolled ऑ आ फॉस comprends ही मिलेंगे तो फिर आप दूसरे की अड्ल लगा सकते हैं अपने फ्रेंट्स लगा वञा सकते हैं जैसे आप ऐसे बहुत सारे से अ कंपणी से बहुत सारी रिजर्ट्स मिलते हैं तो यह बात है 5000 अगर आपका कम बजेट है तेन आपको यह कूर्स पर्चेस करना चाहिए ताकि आप खुद अपनी और दोस्रों की एड लगा पाए और जो तीसरी बात है दोस्तों अगर कोई बहुत सारे मुझे चाहिए चोटे से यूट्यूबर हो च कि उनका अपने यूट्यूब चैनल नहीं है तो उनके लिए भी चीज़ है अगर आपका बजेट 5000 से अप है देन मैं आपकी एड रन करूंगा और जिस स्पैसिफिक चार्जिस है वह 1000 होगे चाहिए आप एक लाग की एड लगा देजी चाहिए आप 5 की 10 की 15,000 की कितने की भी एड लगवा लीजे क्योंकि मुझे पता है इसके पास जो एक उनकी पास टाइम नहीं होता पहली बात है जिसके पास पैसा खुला है वो दूसरे से एड अफ्कूर्स लगवाए क्योंकि एक बहुत हिंजट का गाम होता है अगर आपको प्रॉपली चीज़ें करने नही आती तो आप इसमें frustrated होंगे आपको cashback नहीं मिलेगा आपकी जो money है सारी के सारी अकॉंट में फसी रहेगी और आपको पूरा ध्यान YouTube चैनल पर वीडियोस ना बनाके सारा ध्यान Google Ads में होगा कि campaign approved क्यों नहीं हो रहा है यह सारी चीज़ें क्यों नहीं हो रही है तो मैं उस चीज नहीं को campaign approve करना है वो करवा के है रहेंगे और हर एक चीज़ें क्यों ही है अगर आपके पास money एना इस चीज़ें मत फसो अगर आपका budget हाई है तो उनका ad में खुद run करूंगा Instagram की ID में ने नीचे description में दे हुई है home page पर आपको अभी दिख जाएगा home page sorry screen के उपर भी आपको दिख जाएगा तो इस सारी चीज़ें हैं दोस्तों काफी मेरे ख्याल से triple nine कोई बड़ा amount नहीं है अगर आप Google Ads सिखना चाहते हैं अगर आप online करेंगे तो आपको बहुत महांगे महांगे courses मेलेगे इस रिगारिंग तो मैं यहीं purchase करता हूं और इसके लिए जो ट्रिपल जो स्टार्टिंग के टैन मेंबर्स होंगे उनके लिए कॉस्ट ट्रिपल नाइन है और जो लास्ट के मेंबर्स होंगे दस के बाद जितने भी बंदे जॉइन करेंगे उनको 1499 रुपे मतलब 1500 रुप कि है वो अपनी खुद लगाना सिखें ताकि उनको भी उससे benefit मिले और सारी चीज़ें वो कर पाएं और एक अच्छा business अपना एस्टिपलाइस कर पाएं Google Ads के थ्रू तो उनहीं के लिए है और जो जिनके पास high budget है पांच-दस हजार से अबाब उनका budget है वो मेरे से एड़ लगवा सकते हैं यह किसी भी ऐसे बंदे से लगवा सकते हैं लेकिन मेरे क्या से 1000 is the minimum amount को यह आप से लेगा तो यह सारी चीज़ें होते हैं क्योंकि 2000 का एड किसी से लगवाएंगी 500 पर उसको चार्जर देंगे तो उसमें आपको उतना benefit नहीं है दोस्तों पहली बाती है औ भाई किसी के लिए कोई भाई बंदी नहीं होगी क्योंकि बहुत सारे कहेंगे तो अच्छे चीज़ों पर पैसे स्पेंड करो जिस्त यह आपको बहुत सारी चीज़ें मैं बोलता हूं बहुत कुछ चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगे से तो फानली थैंक यू सो मच एक अच्छे पेमें क्योंकि फ्रीचीज़ की वैल्यू नहीं होते है तो यह आपको पूर्स फ्रीज़ें भी दे रहें गाए कि फ्रीची़ की वैल्यू नहीं होते है इसलिए नाथिंग एस ट्रेब की वाकिंग एंड बिलीव निव ड्रेंज पीस